Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। स्टार्टिंग में हमने सबसे पहले प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालने हैं, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करना है। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है। बेस रो कंप्लीट होने के बाद हमने रॉन्ग साइड से पैटर्न बनाना स्टार्ट करना है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है। बेस रो को हमने सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। बेस रो कंप्लीट होने के बाद रॉन्ग साइड से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब देखिए, पैटर्न की फर्स्ट रो रॉन्ग साइड से बेस रो को हमने सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब रॉन्ग साइड से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए, और बेस रो हमारी रिपीट नहीं होगी। देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, दो फंदों में हम यहाँ पे पैटर्न डालेंगे सेंटर में। तो इन दो फंदों को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो डबल रोल करने के लिए देखिए, सिलाई में हमने इस तरीके से दो बार धागे को लपेटना है और इस फंदे को बुन लेना है। तो ये देखिए, ये फंदा हमारा डबल रोल करके आ गया। अब नेक्स्ट फंदे में भी हमें यही प्रोसेस रिपीट करना है। इस तरीके से हम सिलाई में दो बार धागे को लपेटेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। ये देखिए, फिर एक फंदा उल्टा। अब हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस बार बार रिपीट करना है। धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, छह फंदों में से दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, दो फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो देखिए, दो फंदों को हम डबल रोल करके बुनेंगे। ये देखिए, एक, दो, ये दो फंदे हमने डबल रोल करके बुने, फिर एक फंदा उल्टा। ये देखिए, अब हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस बार बार रिपीट करना है। इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस हम बार बार रिपीट करेंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए, ये पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई बैक साइड से। अब देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो सेकंड नंबर का फंदा है इसको आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे। तो देखिए ये जो डबल रोल वाला फंदा है इसको राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का जो सिंगल फंदा है इसको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में। अब देखिए डबल रोल वाला फंदा हमारा सिंगल हो गया और इसको हम आगे लाएंगे इस तरीके से और इन दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो, ये देखिए। अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। बैक साइड की तरफ से सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा देखिए डबल रोल वाला ऐसे सिंगल करके पीछे ले जाएंगे। अब इन दोनों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो, ये देखिए। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे। अब इन दो फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे। और देखिए नेक्स्ट देखिए सेकंड नंबर का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे। अब इन दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे। ये देखिए लास्ट के फंदे उल्टे आ जाएंगे, फिर धागा पीछे, लास्ट वाला फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। दो ही सिलाइयों का पैटर्न है हमारा, यही दो सिलाइयाँ हमें बार-बार रिपीट करते जानी है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.